हेलो डिये स्टुडेंट्स तिवारी अकेडमी में आप सभी लोगों का स्वागत है और आज हम बात करेंगे आएक्सोसाइज 11.2 के बारे में जिसके अंदर सबसे पहले आप देखेंगे question number first जिसमें हमें दिया हुआ है कि एक equilateral triangle है जिसे हम L के तुरू so कर रहे हैं तो आपको इस equilateral triangle का perimeter find out करना है दिखें एक चीज़ आपके mind में बहुत ही clear होना चाहिए कि जो equilateral triangle होता है उसकी तीनों side is equal होती है यानि कि अगर एक side इसके L होगी तो तीनों side ही इसकी L होनी चाह अब इसे हम डिनोट कर रहे है आल के तुरू तो हम कैसे इसे इसका पैरामीटर फाइंड आउट कर सकते हैं कैसे हम इसके पैरामीटर को एक्सप्रेस करने वाले हैं तो सबसे पहले हम लिखेंगे side of equilateral triangle equal to 1 यानि कि सबसे पिल हमें लिखना होगा side of equilateral triangle side of equilateral triangle अब equilateral triangle का side है वो हम किस के तुरू बता रहे हैं आज जैसा कि equation में हमें दिया हुआ है कि आपको L के तुरू बताना है तो equal to L हम लिख देंगे अब हमें find out करना है इसका parameter parameter तो parameter find out करना बहुत असान है कि कैसे हम find out कर सकते हैं देखिए L into 3 तो इसको हम लिख सकते हैं 3L आप चाहे हैं तो इनको लिख सकते हैं 3 into side होता है या L plus L plus L करेंगे तो भी आप इस तरीके से कर सकते हैं L plus L plus L यूगि तीनो side equal है तो यह 3L आएगा या फिर जो इसका parameter होता है वो होता है 3 into side तो 3L रख सकते हैं जैसा आपको समझ आता है आप उस तरीके से कर सकते हैं अब हम बात करते हैं इसी का जो second question है उसके बारे में और उसमें देखते हैं कि क्या चीज़ें पूची गई है हमसे और कैसे एक regular hexagon hexagon का मतलब होता जिसके अंदर 6 side होती है और देखिए यहां पर 1,2,3,4,5 and 6 total 6 side है यहां पर इसका हमें parameter find out करना है तो सबसे पहली चीज़ हम लिखेंगे side of hexagon side of hexagon right अब यह hexagon का जो side है वो क्या है वो हमें express करना है L के through तो हम इसका parameter find out कर सकते हैं इसको parameter find out करना easy है फिर हमारे लिए हम लिख सकते हैं यहां पर 6 into side right और side को हमने माना है L तो 6 into L यानि कि 6 L यह एक जो हमारा regular hexagon है उसका parameter हमने find out किया हुआ है इसी तरीके से अब हम बात करते हैं इसी का ज करेंगे कि क्या दिया गया है और कैसे हम उस question को solve कर सकते हैं question no.3 के अंदर आपके पास एक cube दिया हुआ है जो की 3D dimensional है दिखे 3D dimensional को कुछ इस तरीके साब design कर सकते हैं और इसके पास six faces हैं और सारी जो faces है all of them are identical squares जो भी faces हैं हो एक square के format में है और length of and as a cube of given by L और जो भी इसकी length है उसको L के तुरू हमने बताया है तो हमें find out करना है इसकी total length find the total length of as of the cube दिखें सबसे पहले length हम find out करेंगे one one age की cube की सबसे पहले हम यहाँ पर लिख देंगे length सबसे पहली चीज़ जो मैं mention करनी है वो है length of one age length of one age of cube one is of cube equal to L और number of ages फिर हम लिखेंगे यहाँ पर number of ages number of ages in a cube number of ages हमारे पास दिए हुए है 12 तो total length जो है हमारे पास वो क्या दिवी है total length total length हमारे पास दिवी है 12 into L तो यह हो जाएगा हमारे पास 12 L राइट अब हम बात करते हैं question number fourth के बारे में और question number fourth काफी interesting question दिए इसमें काफी चीज़ें आप समझ सकते हैं देखिए question number fourth में एक circle दिया हुआ राइट और circle का जो diameter है the diameter of circle is a line और जो इसका diameter वो एक line है जिसमें आप समझ सकते हैं यह भी एक line दिया हुआ है आपके सामने और फिर जो चीज़ें दी हुई है कि which joins two parts on the circles also passes through the center of the circle in adjoining figures AB is a diameter AB आपका diameter है और C center है उसका R radius है सारी चीज़ें पता है अब आपको सबसे पहले तो length जो होती है वो क्या होती है आपको यह चीज़ बहुत अच्छी तरीके से पता है कि length length of diameter length of diameter is double वो double होता है right double the length of the length of radius radius की जो length होती है उसके बिलकुल double होता है हमारे diameter तो हम इसको बिलकुल इस तरीके से हम इसको mention कर सकते है कि D equal to आप लेख सकते है 2R तो इस तरीके से आपको express करना है diameter को हमना express कर दिया diameter को D के तरू और radius के time तो यह था हमारा question number fourth अब हम बात करेंगे question number fifth के बारे में उसको जानने और समझने की कोसिस करते है कि क्या दिया हुआ है और कैसे question number fifth को solve किया जा सकता है question number fifth के अंदर चीज़ें बहुत ही clear है कि हमें some find out करना 3 numbers दे हुए 14, 27 और 13 दो तरीके हैं some find out करने का पहला we must first edit 14 and 27 and get 41 जब इनको हम plus करेंगे 41 मिलेगा उसमें 13, 8 करेंगे यारी कि सबसे पहले इनको plus किया 13 को plus करेंगे तो total sum 54 होगा right दूसरा तरीका है कि आप 27 और 13 को 8 कर लो उसके बाद जो भी आपका sum आ रहा है उसमें 14, 8 कर लेंगे right तो इस तरीके से दोनों चीज़ें associative of additions of the number associative property है और express करना है इस property को ABC के terms में और आपने whole number में भी इस complete concept को भी बढ़ा है दीकिए चीज़े बहुत clear है एक तो A plus B को पहले plus करो फिर C को plus कर दो या फिर आप क्या कर रहे हैं B plus C को plus कर रहे हैं सबसे पहले और उसमें A को plus कर रहे है तो चीज़े बहुत clear है इस तरीके से आप associative property को जो हमारे exercise 11.2 आप लोग को बहुत अची तरीके से समझ आई होगी अगर आपको फिर भी लगता है कि कोई doubt है तो आप comment box में question पूछ सकते हैं इसके लावा आप हमरे website को visit कर सकते हैं वहां से PDFs free of cost में download कर सकते हैं और इसके लावा कोई doubt लगता है तो आप comment box में question भी पूछ सकते हैं